Hello guys, you are watching serialsiyapaa बात करते हैं टीवी serial imlie के अपकमिंग एपिसोड की। तो imlie शिव पूजा करती है मॉर्निंग में और सत्यम शिवम सुंदरम गाना गाती है। Surya सुनता है और नीचे आता है। चौधरी फैमिली भी ये सुनती है और नीचे आ जाते हैं। दादी कहती है तुम क्या कर रही हो? imlie कहती है कि मैं महाशिवरात्रि की तैयारी। दादी कहती है कि तुम एक सर्वेंट हो और फैमिली मेम्बर्स का काम है पूजा के अरेंजमेंट्स करना। तभी वो निर्मला को पूजा के लिए इनवाइट करती है और Surya से कहती है आप भी आइए। Surya कहता है कि मैंने इस तरह की पूजा कभी नहीं की है। imlie उसे कन्विंस करती है उसके साथ पूजा करने के लिए डिफरेंट स्टाइल में। Surya यहाँ पर दादी के साथ पूजा करता है। दादी उसे आशीर्वाद देती है और कहती है कि मेरे जो ग्रैंड बेटे हैं वो भी मेरे साथ इसी तरह पूजा करते थे। तभी वो कहती है कि क्या तुम मेरी एक इच्छा पूरी करोगे? वो कहता है कि जी बोलिए। तभी वो कहता है यहाँ पर कि बोलिए इतना सोचिए मत। तभी यहाँ पर दादी कहती हैं कि तुम Binni से शादी करोगे और हर कोई शौक हो जाता है। दादी इमोशनली यहाँ पर Surya को ब्लैकमेल करना शुरू करती हैं। यहाँ पर वो कहती हैं कि मेरे पोते पोतियों को भी बाप का प्यार मिल जाएगा और अगस्त्या के बच्चों को बाप का प्यार मिल जाएगा। वो कहती हैं कि Binni पूरी ज़िंदगी अकेले तो नहीं बिता सकती, मैं उसे एक ज़िंदगी देना चाहती हूँ, खुशहाल ज़िंदगी। imlie कहती है लेकिन तुम्हें इतना बड़ा फैसला लेने से पहले सोच लेना चाहिए Surya. दादी उस पर चिल्लाती है और कहती है कि मुझे अपने फैसलों के लिए एक नौकरानी की ओपिनियन की ज़रूरत नहीं है, ये हमारा घर का मामला है। वो Surya से कहती है कि बेटा तुम सोचो इसके बारे में, मैं तुम्हें फोर्स नहीं कर रही। Binni को यहाँ पर अमृत का कॉल आता है। वो कहता है कि आज तुम फास्ट मत रखना क्योंकि तुम प्रेग्नेंट हो। Binni कहती है तुमने मुझे कॉल क्यों किया? अमृत कहता है कि मैं अपसेट था अपनी वाइफ से और मैं धमकी दे रहा हूँ कि मैं तुम्हारे बच्चे के रियल फादर का नाम रिवील कर दूंगा अगर तुमने मेरी मदद नहीं की तो। तभी वो कहती है कि तुम ही बताओ मैं क्या करूँ। तभी वो कहता है कि सबसे पहले तो सोनाली का फ़ोन चुराओ और तभी वो चुपके से सोनाली का फ़ोन चुरा लेती है और उसे पीछे रख देती है। imlie कहती है तुम क्या कर रही हो? वो कहती है कि कुछ नहीं, मैं दादी के रिक्वेस्ट के बारे में सोच रही थी। imlie कहती है कि तुमने ज़रूर दादी को मैनिपुलेट किया होगा ना इस काम के लिए। Binni कहती है कि तुम्हें तो जलन हो रही होगी क्योंकि सबकी नज़रें तो Surya पर हैं और तुम तो अगस्त्या से सेटिस्फाई नहीं हुई जो अब Surya पर नज़रें गड़ा रही हो। imlie उसे वार्न करती है और कहती है अपनी ज़ुबान पर लगाम दो, मैं सिर्फ तुम्हारे बच्चे का लिहाज कर रही हूँ, अदरवाइज़ मैं सबको सच बता देती कि आखिर तुम क्या हो। तभी Binni यहाँ पर imlie को ब्लैकमेल करती है और कहती है कि अगर तुमने कुछ भी कहा तो मैं बता दूंगी कि तुम सोनाली और शिवानी ने क्या किया है रघु के साथ, और तुम जानते ही हो कि अविनाश हो सकता है शिवानी को डिवोर्स दे दे। ये सच जानने के बाद imlie से वार्न करती है और कहती है ऐसा करने का सोचना भी मत। Binni वार्न करती है तो तुम भी अपना मुंह बंद रखना। वो कहती है कि मैंने दादी को कोई शादी का आइडिया नहीं दिया, लेकिन हाँ अगर Surya से शादी हो जाती है तो मैं इस घर में परमानेंट हो जाऊंगी। imlie सजेस्ट करती है इधर Surya को कि तुम Binni से शादी मत करो। Surya कहता है कि Binni मुझे लगता है खुद प्रपोजल रिजेक्ट कर देगी। imlie कहती है क्यों, Binni ऐसा क्यों करेगी? तभी उनकी नोकझोंक शुरू हो जाती है। imlie टॉन्ट करती है कोई लड़की यहाँ पर तुमसे प्यार करने का सोच ही नहीं सकती। Surya कहता है कि तुम्हें पता भी है, जब मैं अपने घर पे था तब मेरे होम टाउन में लड़कियाँ मेरे लिए मरती थीं। imlie कंटिन्यूस करती है अपना टॉन्टिंग करना उसे, तभी वो वहाँ से चला जाता है और Binni के साथ बैठ जाता है। वो फ्लर्ट करता है Binni के साथ, imlie को डिस्टर्ब करने की कोशिश करता है और imlie भी उन्हें हटाने की कोशिश करती है, लेकिन दादी रोक देती है और कहती है कि जाओ जाकर के गंदे बर्तन मांजो। imlie यहाँ पर बहुत ज़्यादा जेलस फील करती है Surya के अटेंशन को कि वो Binni को इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस क्यों दे रहा है। यही सब दिखाया जाएगा अपकमिंग ट्रैक में, देखना होगा काफ़ी इंटरेस्टिंग कि आखिर कैसे यहाँ पर Surya Binni की शादी के जो बात है वो मानता है या फिर मना कर देगा। वेल फिलहाल तो ऐसी मज़ेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।